बिहार के कई ज़िलों में बाढ़ ने कहर मचाया हुआ है। इस वक्त हमारी मौजूदगी मुजफ्फरपुर ज़िले में है और मुजफ्फरपुर शहर क्षेत्र में ही आने वाले अहियापुर थाने की हम आपको तस्वीर दिखाना चाहेंगे कि उस थाने तक जाने के लिए फ़िलहाल हमें एक नाव का सहारा लेना पड़ रहा है। ये मुजफ्फरपुर का लो लाइन एरिया माना जाता है और बीते कई दिनों से यहाँ हालात कुछ ऐसे ही हैं कि सड़क से थाने तक जाने के लिए कुछ इस तरीके से नाव पर बैठकर जाना पड़ रहा है। हम आपको तस्वीरें दिखाएंगे कि यहाँ पर जो भी घर बने हुए हैं, चाहे वो कच्चे मकान हो या पक्के मकान हो, वो सब फ़िलहाल पानी में डूबे हुए हैं और ये थाना इस वक्त किसी टापू जैसा आपको नज़र आ रहा होगा, क्योंकि ये लो लाइन एरिया है और बूढ़ी गंडक नदी में पानी का जल स्तर बढ़ने के बाद यहाँ पर हालात कुछ ऐसे हो गए हैं कि जो भी घर यहाँ पर बने थे वो सब कुछ डूब चुके हैं और लोग यहाँ से पलायन करके ऊंची जगहों पर अब जा चुके हैं। लेकिन चूंकि यहाँ पर थाना है इसलिए थाने पर तो पुलिस रहेगी, थाने पर फरियादी भी आएंगे अपनी फरियाद लेकर, लेकिन उन्हें फ़िलहाल इसी तरीके से नाव पर बैठकर आना पड़ रहा है और हम भी इसी नाव पर सवार होकर अब थाने की ओर जा रहे हैं और हम आपको आगे की तस्वीर दिखाएंगे कि किस तरीके से यहाँ पर जो गाड़ियाँ रखी हुई थी, यानी कि जो थाने ने जब्त की थी गाड़ियाँ, वो फ़िलहाल पानी में पूरी तरीके से डूब चुकी हैं। तस्वीर देखिए कि ये जो पिकअप वैन है या फिर जो टेम्पो है या फिर जो तमाम जो दूसरी गाड़ियां हैं, आपको आगे में एक ओमनी वैन भी नज़र आ रही होगी जो पूरी तरीके से फ़िलहाल पानी में डूबी हुई है। तमाम टेम्पो हैं और गाड़ियां पूरी तरीके से डूब चुकी हैं कहें अगर। और हम दूसरी तरफ की भी आपको तस्वीर दिखाएं कि ये है आदर्श थाना अहियापुर और इधर की आप तस्वीर देखिए, वही हालात कि जो तमाम गाड़ियां हैं, चाहे वो ट्रक हों या छोटी गाड़ियां हों, टूरिस्ट गाड़ियां हों, जिन्हें पुलिस ने जब्त किया, वो सब कुछ फ़िलहाल पानी में डूबा हुआ है। और मेरे साथ यहाँ के थाना इंचार्ज हैं सुनील कुमार। आप लोग ऐसे ही आते हैं नाव पर बैठकर?
हाँ, बूढ़ी गंडक में जल स्तर बढ़ जाने के कारण थाना में पानी घुस गया है।
हम्म
हम लोग नाव की व्यवस्था करवाए हैं।
हम्म
नाव से ही परिवादी और हम लोग आते जाते हैं और सुचारू रूप से काम धाम कर रहे हैं।
हम्म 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 कितने दिन से ये पानी लगा हुआ है?
ये पानी अब तीन चार पाँच सात दिन से लगा हुआ है।
सात दिन से लगा हुआ और कब तक लगा रहेगा?
ये तो कहा नहीं जा सकता है। बूढ़ी गंडक में जब तक जल स्तर बढ़ल रहेगा पानी बढ़ते ही रहेगी।
हम्म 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 हम्म
इसी बीच में आना जाना हम लोग का काम है, काम करते रहेंगे।
हम्म हम्म तो फर, फर, फरियादी फरियादी कैसे आते हैं इसमें?
आराम से आराम से। फरी फरियादी भी इसी नाव से आते हैं और अपना फरियाद लेकर आते हैं और उनकी कार्रवाई करते हैं।
हम्म चलिए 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 चलिए।
तो देखिए, फरियादी भी कुछ इस तरीके से इस डोलती नाव पर, जिस पर खड़ा रहना भी मुश्किल है, इस नाव के सहारे वो थाने पहुंचते हैं, अपनी फरियाद लिखते हैं, लिखाते हैं और फिर वापस चले जाते हैं। ये थाना है जहां जो फरियादी हैं वो कुछ इस तरीके से यहाँ आते हैं और अपनी फरियाद लिखाते हैं, नाव में बैठकर आते हैं। और ये थाना फ़िलहाल पूरी तरीके से पानी में डूबा हुआ है और यहाँ से आने और जाने का फ़िलहाल यही एक रास्ता है। और न सिर्फ ये थाना, बल्कि अगर हम आपको इधर दिखाएं तो ये पूरी की पूरी जो कॉलोनी है, अहियापुर जो थाना क्षेत्र है, ये पूरी तरीके से डूबा हुआ है। सारी गाड़ियां डूब गई हैं जो यहाँ पर जब्त की गई गाड़ियां थी, या फिर यहाँ पे जो रहते हैं लोग उनकी जो गाड़ियां हैं वो पूरी तरीके से डूबी हुई हैं। और इस पूरे इलाके में आने के लिए ये थाने की ओर से एक नाव उपलब्ध कराई गई है फरियादियों के लिए, और जो इस थाने में लोग काम करते हैं वो लोग इसी नाव पर सवार होकर आते हैं। और ये हालात सिर्फ मुजफ्फरपुर ज़िले के इस थाने के नहीं, बल्कि फ़िलहाल कई ज़िलों में नदियों का जल स्तर बढ़ने से बाढ़ की त्रासदी में लाखों लोग इस वक्त परेशान हैं। उम्मीद कर रहे हैं कि मुख्यमंत्री के हवाई सर्वेक्षण में उनकी परेशानियां, उनके दुख तकलीफ मुख्यमंत्री को नजर आए। उत्कर्ष कुमार सिंह।